हाय गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं कद्दू की कद्दू केसरी Barfi. मैंने ये रक्षाबंधन में बनाई और अब आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत से लोग इसे पेठे के नाम से भी जानते हैं और पंपकिन इसी को कहा जाता है। इस बेशकीमती सब्जी में vitamin A, vitamin C, vitamin E और बीटा कैरोटीन के साथ साथ फाइबर, पोटेशियम जैसे बहुत से गुण पाए जाते हैं। आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें पीले कलर का पंपकिन लेना चाहिए। अब हम इसके टुकड़े काट कर इसके छिलके को अलग कर लेंगे। अगर आप मोटापे की समस्या से परेशान हैं और वजन कम करना चाहते हैं तो आप अपनी डाइट में कद्दू को जरूर शामिल करें। एक ऐसी सब्जी है जो हमें काफ़ी लंबे समय तक यंग बनाए रखती है। देखिए, हमने इसे काट लिया है और अब हम इसका छिलका अलग कर लेंगे। ये पूरा हरा हरा उतार निकाल दें इसका, जो हार्ड पार्ट है उसको अलग कर देंगे और ऊपर से इसके बीज अलग कर लेंगे, बिल्कुल जैसे मैंने किया है ना, इसी तरह से। इसमें विटामिन सी और ई बहुतायत में पाया जाता है, जो कि त्वचा और बालों को हेल्दी रखने में मददगार होता है। जी, मैंने इसे अच्छे से काट के साफ कर लिया है। अब हम इसे कद्दूकस की सहायता से कद्दूकस करेंगे। इसमें हम इस मीडियम वाले पर इसे कर रहे हैं। इसे हम मीडियम वाले पे कद्दूकस करेंगे, जिससे इसकी दानेदार Barfi तैयार होगी। ये हमने आधा किलो के करीब पंपकिन लिया था, जो कि कद्दूकस करने पर तीन कटोरी हुआ है। अब ये हमने कढ़ाई या पैन में हम एक चम्मच घी ले लेंगे, बस इतना काफ़ी है। अब इसमें ये जो हमने कद्दूकस किया है पंपकिन, इसको डाल लेंगे। इसमें इतनी अच्छी सुगंध आ रही है जैसे मैंने गाजर कद्दूकस की हो। हमें इसको घी में भूनना है। इसकी भुनाई करेंगे और करछी को चलाते रहेंगे ताकि ये हमारे तले में लगे नहीं। अगर ये जल जाएगी तो उसका टेस्ट एंड कलर बिगड़ जाएगा। स्टार्टिंग से एंड तक इसे देखें। अगर आप एक भी स्टेप मिस कर देंगे तो ये अच्छी नहीं बन पाएगी। इसे भूनते रहें जब तक कि इसका थिक पेस्ट ना हो जाए। ये देखिए, ये हमारा थिक हो चुका है। इसमें आपको पाँच मिनट का समय लगेगा। अब ये थिक होने ही वाला है। कद्दू एक ऐसी सब्जी है जिसे डायबिटीज़ रोगियों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। अगर आप कब्ज की समस्या से परेशान हैं तो कद्दू आपकी बहुत मदद कर सकता है। विटामिन सी और विटामिन ई के गुण पाए जाते हैं, जो कि हमारी त्वचा और बालों को हेल्दी रखने में सहायक होते हैं। आइए, अब इसका पानी सूख चुका है। ये देखिए, ये भून लिया है हमने। अब इसमें हम आधा कटोरी के करीब दूध डालेंगे।
हम चौथाई कप से लेकर आधा कटोरी तक दूध डाल सकते हैं। अब अब दूध डालने के बाद हम फिर से इसे मीडियम फ्लेम पर इसकी भुनाई करेंगे। ये देखिए, ये मेरे पास केसर है जो कि मैंने डाल दिया है। अगर आपके पास केसर ना हो तो परेशान ना हो, आप इसे स्किप कर सकते हैं। ये चिपकने लगेगा। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को स्लो कर दें। ये देखिए, अब ये सूख चुका है। अब हम इसमें केसरिया कलर डालेंगे दो चुटकी। मैंने ये फूड कलर लिया है अजंता का, आपके पास हो तो डाल लें, नहीं तो इसको भी स्किप कर दीजिए। इसे डालने के बाद हम इसमें आधा कटोरी के करीब चीनी डालेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। ये देखिए, ये भून चुका है और हमारा पूरा मिल्क जो था वो सूख गया है इसमें। अब इस स्टेज पर हम इसमें चीनी डालेंगे। ये मैंने आधी कटोरी चीनी ली है। अभी तक हमारी गैस स्लो है। अब इसे अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए चीनी घुल गई है और उसका सिरप बन गया है। इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है और देखने में ये रस से भरी हुई रसीली सी दिखने लग गई है। अब इस स्टेज पर हम इसमें ये डेसिकेटेड कोकोनट का हमने जो पाउडर बनाया था वो भी हाफ कटोरी डालेंगे। इसे आप एक कटोरी भी डाल सकते हैं अगर आपको नारियल खाने में अच्छा लगता है तो। ये मैंने हाफ स्पून के करीब घी डाला है जिससे ये अपने किनारों को छोड़ दे और इसका डो इकट्ठा हो जाए। इसकी गोली बनाकर देख लेंगे। अगर ये गोली बन रही है तो हम इसे पन्नी पर या प्लेट में उसको ग्रीस कर लेंगे और फिर इसे बाहर निकाल लेंगे। मैंने अब इसे पन्नी पर निकाल लिया है और ये देखिए इकट्ठी हो गई है। इसे चारों तरफ से हम प्रेस कर देंगे और इसे एक शेप दे देंगे। अगर आपके पास कोई प्लेट हो छोटी तो आप इजीली उसमें इसे जमा सकते हैं। कुछ टाइम ऐसे करके हमें इसे छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये नरम बनती है बहुत। हम ऊपर से साइडों से इसे एक शेप दे देंगे। अगर कोई छोटी प्लेट है तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। इस तरह से इसे प्रेस कर देंगे। ये ऊपर से प्लेन भी कर दिया मैंने, देख रहे हैं आप इस तरह से। ये हमारी कद्दू केसरिया Burfi रेडी है। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। मैं इस पर सिल्वर वर्क लगाने जा रही हूँ। आपके पास हो तो ज़रूर लगाएं और नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे किसी भी ड्राई फ्रूट से सजा सकते हैं अपनी पसंद से। मेरे पास काजू अवेलेबल हैं तो मैं काजू लगा रही हूँ।
आप जो आपके पास चीज़ हो उससे इसे डेकोरेट कर सकते हैं। अभी ये बहुत नरम है, इसको हमें दो घंटे के लिए छोड़ना पड़ेगा। दो घंटे में सेट हो जाएगी, उसके बाद हम इसे कट करेंगे इस तरह से। मैं थोड़ी जल्दी कट कर रही हूँ इसलिए ये थोड़ी नरम दिख रही होगी आपको, लेकिन आप इसे सेट होने के बाद काटें। ये काट ली। मैं इसे स्क्वायर शेप दे रही हूँ, आप कोई भी शेप अपनी पसंद से दे सकते हैं। आप इसे चाकू या फिर पिज़्ज़ा कटर की सहायता से काट सकते हैं। खाने में ये बहुत ही नरम नरम बनी है और देखने में तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी दिख रही है। अब इसे मैं सर्व करने जा रही हूँ। मैंने इसे राखी पर बनाया है। आपने राखी पर कौन कौन सी डिशेज ट्राई की हमसे ज़रूर शेयर करें एंड इसे ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही डिलीशियस है एंड फ़ायदे तो आप सब जान ही चुके हैं। ये लीजिए, ये रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें एंड खुद भी खाइए, अपनों को भी खिलाइए। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।